हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे पुस्तक पढ़ने के लाभ, यानी Benefits Of Reading. आप सभी को पता होगा कि इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें किताब पढ़ना बहुत पसंद है, लेकिन दूसरी तरफ ऐसे भी बहुत से लोग हैं जिन्हें किताब के नाम से ही नींद आने लगती है। इसका एक कारण है कि उन्हें किताब पढ़ना पसंद नहीं है। तो आइए आज जानते हैं कि पुस्तक क्यों पढ़ना चाहिए, वाई टू रीड बुक्स। पुस्तकें हमारे जीवन का हिस्सा होती हैं क्योंकि ये हमें ज्ञान देने के साथ-साथ हमें कई प्रकार से मानसिक यानी मेंटल व शारीरिक यानी फिजिकल रूप से फायदा पहुंचाती हैं। पुस्तक पढ़ने के फायदों में मानसिक लाभ, स्वास्थ्य में सुधार, शारीरिक स्वास्थ्य में सुधार, स्वस्थ आदतें बनाने से लेकर व्यक्तिगत मनोरंजन के अलावा भी और भी कई सारे फायदे हैं। तो आइए जानते हैं। पहला फायदा है अल्जाइमर और डिमेंशिया से बचाए। It prevents Alzheimer's and dementia. अध्ययनों से पता चलता है कि रोजाना पुस्तक पढ़ने से दिमाग मानसिक रूप से उत्तेजित रहता है, जिससे अल्जाइमर और डिमेंशिया के होने की संभावना कम हो जाती है। दूसरा फायदा है वह हमें तनाव से बचाता है। It helps to reduce stress. बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने तनाव को कम करने के लिए अपनी पसंद की कोई भी किताब पढ़ते हैं, जिससे उनका तनाव कम हो सका। आप भी अपने तनाव को कम करने के लिए अपनी पसंद की पुस्तक को पढ़ सकते हैं। तीसरा फायदा है वह ज्ञान बढ़ाता है। It helps to increase knowledge. किताब पढ़ने के सबसे अच्छा फायदा यह है कि आपका ज्ञान बढ़ता है। आपके पास जितना ज्यादा ज्ञान होगा, आप लोगों की चुनौती का सामना कर सकेंगे। चौथा फायदा है वह आपकी याद रखने की क्षमता को बढ़ाता है। It helps to boost your memory. हम सभी रोजाना जीवन में बहुत सी चीजें देखते हैं और पढ़ते हैं, लेकिन आप सभी को याद नहीं रख सकते। किंतु जो लोग पुस्तकों को ज्यादा पढ़ते हैं उनकी मेमोरी ज्यादा अच्छी और मजबूत होती है, जो छोटी-छोटी चीजों को याद रखने में सहायक होती है। पांचवा फायदा है फोकस और एकाग्रता के लिए। It helps to increase concentration power. जब आप एक किताब पढ़ते हैं तो आपका सारा ध्यान कहानी पर केंद्रित होता है, इसलिए किताब पढ़ने से हमारी एकाग्रता और फोकस की क्षमता धीरे-धीरे बढ़ने लगती है। छठा फायदा है कि वह आपका आत्मविश्वास बढ़ाता है। It helps to build your self confidence. जब हम कोई भी पुस्तक पढ़ते हैं तो हमें बहुत सी ऐसी नई चीजें सीखने को मिलती हैं जो जीवन में हमारी भावनाओं को व्यक्त करने में तथा इसके साथ ही हमारे आत्मविश्वास को भी बढ़ाने में मदद करती हैं।
सातवां फ़ायदा, वह हमारी अच्छी नींद के लिए भी सहायक होता है। It helps to induce good sleep. क्या आप जानते हैं कि पुस्तक पढ़ना आपकी नींद में भी मदद कर सकता है? इसका मतलब ये नहीं कि यह आपको सो जाने में मदद करता है, लेकिन जब आप कोई पुस्तक पढ़ते हैं तो आपका मस्तिष्क यानी ब्रेन को थका देता है, जो आपको गहरी और शांतिपूर्ण नींद आने के लिए मदद करता है। आठवां फायदा है लेखन क्षमता को बढ़ाए। It helps to increase writing skills. हमारे पुस्तक पढ़ने से हमारे अंदर शब्द वाली यानी वोकैबुलरी का विस्तार होता है, जो हमारे लेखन क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। नवा फायदा है मनोरंजन का साधन। It is for entertainment. पुस्तकें हमारे लिए एक मनोरंजन का साधन हो सकते हैं और पुराने जमानों में वर्षों तक पुस्तकें पढ़ना व्यक्तिगत मनोरंजन का मात्र रूप था। तो हमने जान लिया कि पुस्तक पढ़ने के कई सारे फायदे हैं, जिनको पढ़कर आप समझ सकते हैं कि हमारे लिए पुस्तक का पढ़ना कितना महत्वपूर्ण है। इसलिए आपको रोजाना पुस्तकों को पढ़ना चाहिए तथा लोगों को भी पुस्तक पढ़ने के लिए सलाह देना चाहिए। शुक्रिया।